नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है Apka Dost चैनल पर। हर कदम आपके साथ एक नई सोच के साथ। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, पैतृक संपत्ति बाहरी व्यक्ति को बेच सकते हैं या नहीं, जानिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एकदम लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए देख लेते हैं, लेट्स गो।
हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ नए नए अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें।
सुप्रीम कोर्ट ने अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि पैतृक कृषि भूमि बाहरी व्यक्तियों को नहीं बेची जा सकती है। इस मामले में सवाल था कि क्या कृषि भूमि भी धारा 22 के प्रावधानों के दायरे में आती है। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक जो व्यवस्था दी है, हिंदू उत्तराधिकारी पैतृक कृषि भूमि का अपना हिस्सा बेचना चाहता है तो उसे घर के व्यक्ति को ही प्राथमिकता देनी होगी। यह संपत्ति बाहरी व्यक्ति को नहीं बेच सकता। जस्टिस यू यू ललित व एम आर शाह की पीठ ने यह फैसला हिमाचल प्रदेश के एक मामले में दिया है। सवाल यह था कि क्या कृषि भूमि भी धारा 22 के प्रावधानों के दायरे में आती है या फिर नहीं आती है। क्या है धारा 22 में प्रावधान? सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर धारा 22 में प्रावधान क्या है। जब बिना वसीयत के किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसकी संपत्ति उत्तराधिकारियों के नाम पर आ जाती है। अगर उत्तराधिकारी अपना हिस्सा बेचना चाहता है तो उसे अपने बचे हुए उत्तराधिकारी को प्राथमिकता देनी होगी। सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने कहा कि कृषि भूमि में धारा 22 के प्रावधानों से संचालित होगी। इसमें जो हिस्सा बेचने के लिए व्यक्ति को अपने घर के व्यक्ति को प्राथमिकता देनी पड़ेगी। इसके साथ ही पीठ ने यह भी कहा कि धारा चार दो के समाप्त होने का इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसकी वजह यह है कि यह प्रावधान कृषि भूमि पर काश्तकारी के अधिकार से संबंधित था। फैसला सुनाते हुए पीठ ने कहा कि इस प्रावधान के पीछे उद्देश्य है कि परिवार की संपत्ति परिवार के पास ही रहे और बाहरी व्यक्ति परिवार में ना घुसे। इस मामले में लाजपत की मृत्यु के बाद उसकी कृषि भूमि दो पुत्रों नाथू और संतोख को मिली। संतोष ने अपना हिस्सा एक बाहरी व्यक्ति को इसे बेच दिया था। नाथू ने मामला दायर किया और कोर्ट में गुहार लगाते हुए कहा कि हिंदू उत्तराधिकारी कानून की धारा 22 के तहत उसे इस मामले में प्राथमिकता पर संपत्ति लेने का अधिकार प्राप्त है, जिसके बाद ट्रायल कोर्ट ने डिक्री नाथू के पक्ष में दी और हाई कोर्ट ने भी इसे बरकरार रखा। दोस्तों, आपको ये छोटी सी जानकारी थी, कैसी लगी आप हमें अपना सजेशन वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी भारत के नागरिक साथियों को ये महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। इसी प्रकार की खबर पाने के लिए Apka Dost चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।